Hey guys, good morning, welcome to Pihu TV. Friends, आज की इस वीडियो में हम बहुत ही सुंदर दो से तीन साल के बच्चे की frock बनाएंगे। इसकी टोटल लेंथ हमने 19 इंचेस रेडी रखनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले टॉप पार्ट कट करेंगे। इसके लिए कपड़े की दो लेयर्स ली हैं। इनकी लंबाई आठ इंच ली है और चौड़ाई पंद्रह इंच ली है। इसे सेंटर से फोल्ड करते हुए रखेंगे और ड्राफ्टिंग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले बंद साइड से टेप रखते हुए तीरे का मार्क साढ़े चार इंच पे करेंगे। आर्म होल लेंथ यानी मुड्ढे का मार्क भी साढ़े चार इंच पे करेंगे। चेस्ट यानी छाती का मार्क हमने जितना भी चेस्ट राउंड होगा यानी छाती का पूरा गोलाई में जितना माप होगा उसमें आपने दो इंच प्लस कर देने हैं और जितना भी आंसर आएगा उसको चार से भाग यानी डिवाइड करते हुए मार्क कर लेना है। तो मेरे केस में ये सिक्स इंचेस बन रहा है। सेम ऐसे ही वेस्ट यानी कमर का भी मार्क कर लेना है। ये फॉर्मूला ऊपर आ रहा है, सेम यही फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। तो मैं ये साढ़े पाँच इंच पे मार्क कर रही हूँ। इन निशानों को मिला देंगे, ये हमारे सिलाई वाले निशान हो गए। अब इसके बाहर हमने एक से डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए मार्क कर लेना है, जो कि कटिंग के लिए मार्जिन है। और यहाँ आर्म होल की शेप ड्रॉ कर देंगे। अब गले की चौड़ाई का मार्क हम दो इंच पे करेंगे। गले की गहराई यानी डीपनेस का मार्क ढाई इंच पे करेंगे। इस तरह से बॉक्स ड्रॉ करते हुए गोल गले की शेप देते हुए इस पे कटिंग कर लेंगे। ये दोनों पैनल कट चुके हैं। अब इनमें से एक पैनल लेंगे और इस पे हमने कट देना है, जो कि बैक साइड में होगा बटन या फिर हुक लगाने के लिए। तो हमने यहाँ से टेप रखते हुए दो इंच पे एक मार्क करना है और इस मार्क तक सीधा सीधा कट दे देना है। तो ये फ्रंट पैनल है और ये कट वाला बैक पैनल है। अब बॉटम पार्ट की कटिंग करनी है, तो इसके लिए भी हमने कपड़े की दो लेयर्स ली हैं और ये स्क्वायर यानी चकोर में कपड़ा है। इसकी लंबाई और चौड़ाई इक्कीस इंच ली है। इसके किसी एक कॉर्नर को पकड़ते हुए इस तरह से फोल्ड करना है यानी ट्रायंगल शेप में रखना है। ये इसकी बंद साइड है, ये खुली साइड है और ये भी खुली साइड है। अब टॉप पार्ट लेना है। टॉप पार्ट की बंद साइड और इसकी बंद साइड एक तरफ करते हुए रखनी है, लेकिन ये ध्यान रहे कि ऐसे बिल्कुल सीधा नहीं रखना है, इसको हल्का सा तिरछा करते हुए ऐसे घुमाते हुए रखना है। और यहाँ टॉप पार्ट तक इसे मार्क कर लेंगे। अब इस निशान से टेप रखते हुए हमने मेज़र करना है आगे कितना कपड़ा बचा है। तो इसकी लंबाई साढ़े बारह इंच आ रही है। अब टेप को हमने यहाँ ऊपर कॉर्नर से रखते हुए मेज़र करना है, तो ये इक्कीस इंच आ रहा है। अब यहाँ से हमने इसको फिक्स रखना है टेप को और इस तरह से घुमाते हुए इक्कीस इंच पे निशान लगा लेने हैं।
यहाँ से आधा इंच के करीब हल्की सी गोलाई देंगे। अब ये जो हमने मार्क किया है, ये हमने पूरा पूरा मार्क किया है, इसमें कोई stitching मार्जिन इंक्लूडेड नहीं है। तो हमने आधा इंच के गैप पे एक बार फिर से यही शेप ड्रॉ कर लेनी है, जो कि सिलाई के लिए मार्जिन होगा। तो अब ये ड्राफ्टिंग कंप्लीट हो गई है, अब इस पर कटिंग कर लेंगे। इसी के साथ ही बॉटम पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब फ्रेंड्स ये मैंने दोबारा फिर से फ्रंट पैनल्स लिए हैं। इसमें हमने यहाँ पे जैसे बॉटम पार्ट पे आधा इंच की हल्की सी गोलाई दी थी, वैसे ही हमने इसमें भी आधा इंच पे मार्क करते हुए यहाँ पे भी हल्की सी गोलाई दे देनी है और इस पर कटिंग कर लेंगे। तो चलिए अब stitching स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बैक पार्ट लिया है, इस पे लगाने के लिए कपड़े का पीस लिया है। साढ़े तीन इंच इसकी लंबाई है और ढाई इंच चौड़ाई है। अब जैसे इस पे हमने दो इंच लंबा कट दिया है, इसी तरह से इस स्ट्रिप पे भी दो इंच लंबा कट दे देंगे। इस कपड़े की सीधी साइड पे से ऐसे रखते हुए क्वार्टर इंच यानी पाव इंच के दबाव पे सिलाई लगा लेनी है। मशीन का जो सिंगल बूट होता है ये भी क्वार्टर इंच का ही होता है, तो आप मशीन के एक पैर के दबाव के हिसाब से भी सिलाई लगा सकते हो। इसे कपड़े की उल्टी साइड में पलटते हुए इसके किनारे पे सिलाई लगा देंगे। अब इसके एंड्स को भी ऐसे फोल्ड करते हुए सिल देना है। स्टिच हमारा लग चुका है। इस पे हमने फ्रंट पैनल को रखना है और इनके तीरे अटैच कर लेने हैं और ये ध्यान रहे कि सीधी साइड दोनों की अंदर की तरफ होनी चाहिए, यानी सीधी से सीधी साइड मिलाते हुए ही सिलना है। इसके गले पे हमने frill लगानी है, तो उसके लिए ये सीधी पट्टी ली है। इसकी चौड़ाई दो इंच है और इसकी लंबाई 43 इंचज़ यानी 43 इंच है। इसका एक किनारा ऐसे फोल्ड करना है और इस साइड को भी फोल्ड करते हुए सिलाई लगा लेनी है। इसके इस अनफोल्डेड एंड में जो कि फोल्ड नहीं है, इस साइड में हमने छोटी छोटी प्लेटें डाल लेनी है। प्लेटें डालते हुए हम कच्ची सिलाई लगा लेंगे। ऐसे ही पूरी स्ट्रिप में हमने प्लेटें डाल लेनी है। frill रेडी हो चुकी है। अब इसे टॉप पार्ट की सीधी साइड पे ऐसे रखते हुए क्वार्टर इंच यानी एक पैर के दबाव पे सिलाई लगा लेंगे।
और इस एंड से एक्स्ट्रा स्ट्रिप को कट कर देंगे और इस एंड को फोल्ड करते हुए सिल लेंगे। और इस फोल्ड किए हुए एंड पे हमने silai भी लगा देनी है, क्योंकि ये अभी silai हमने इस एंड पे नहीं लगाई है, जो कि काटा है अभी एंड हमने। तो इसी के साथ ही frill लग चुकी है गले पे। ये एक और ओरेव स्ट्रिप ली है, इसकी चौड़ाई डेढ़ इंच ली है। इसके इस एंड को हमने ऐसे फोल्ड करना है और इस पे रखते हुए क्वार्टर इंच यानी एक पैर के दबाव पे silai लगा देनी है। स्ट्रिप के इस एंड को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसे ऐसे उल्टी साइड में करेंगे तो ये पाइपिंग निकल आई है। अब इस पे silai लगा देंगे। इसी के साथ ही गला रेडी हो गया है। बाद में हमने यहाँ पे हुक लगा देनी है और एक आई बना देनी है। अब इसके शोल्डर रेडी करेंगे तो इसके लिए हमने दो सीधी पट्टियाँ ली हैं। इनकी लंबाई सत्रह इंच यानी सेवनटीन इंच ली है और चौड़ाई दो इंच ली है। इनकी भी एक साइड को फोल्ड करते हुए स्टिच लगा देंगे। इसमें एक चीज़ का ध्यान रखना है, अगर आपका प्रिंटेड फैब्रिक है इन स्ट्रिप्स का तो आपने अगर एक स्ट्रिप का ये वाला एंड फोल्ड किया तो दूसरी का इस साइड वाला करोगे, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। तो प्लेन में तो कोई इशू नहीं होता, मेरा प्लेन फैब्रिक है तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी एंड फोल्ड कर सकते हैं। दोनों स्ट्रिप्स की फोल्डेड साइड एक तरफ करते हुए रखते हुए इनको सेंटर से फोल्ड करेंगे और ऊपर से यानी बंद साइड से एक निशान पाँच इंच पे लगाते हुए इसको इस तरह से शेप देंगे और यहाँ से लगभग आधा इंच कपड़ा होना चाहिए। अब इस पे कटिंग कर देंगे। स्ट्रिप्स की कटिंग हो चुकी है। अब इनमें भी हमने छोटे छोटे प्लीट्स डालते हुए कच्ची silai लगा लेनी है, जैसे हमने पहले frill रेडी की थी उसी तरह से।
प्लेट्स डालने के बाद दोनों स्ट्रिप्स की लंबाई आठ इंच तैयार रह गई है। एक स्ट्रिप लेंगे और इसको सेंटर से फोल्ड करते हुए इसके सेंटर पे एक मार्क कर लेंगे, क्योंकि हमने इसका सेंटर और टॉप पार्ट की ये जो शोल्डर वाली सिलाई है, इन दोनों को मिलाते हुए फिर सिलना है। इस सिलाई को हम सेंटर से लगाना स्टार्ट करेंगे, यानी शोल्डर वाले स्टिच से स्टार्ट करेंगे और आधे इंच पे सिलाई लगाएँगे। लेकिन यहाँ इस किनारे पे पहुँचते हुए frill के इस किनारे को हमने आधा इंच से कम यानी क्वार्टर इंच ही दबाना है। तो इस तरह से आप देख सकते हो किनारे पे मैंने कम दबाव दिया है। इसी तरह से सेंटर से दूसरी साइड में भी सिलाई लगा लेंगे। इस पे लगाने के लिए फिर से एक और स्ट्रिप लेंगे और इसको ऐसे रखते हुए स्टिच कर लेंगे। स्ट्रिप को इस तरफ करते हुए नीचे वाले कपड़े को दबाते हुए एक सिलाई लगा देंगे। अब ये स्ट्रिप इस तरह से हो जाएगी तो हमने इसके इस किनारे को ऐसे फोल्ड करते हुए पूरे में सिलाई लगा देनी है। एक साइड का शोल्डर रेडी हो चुका है और ये बाजू का लुक कुछ इस तरह से आएगा यहाँ से। अब इसी तरह से हमने दूसरी साइड के शोल्डर को भी रेडी कर लेना है। इतना करने के बाद बॉटम पार्ट इसमें अटैच करेंगे। बॉटम पार्ट की सीधी साइड और इसकी सीधी साइड मिलाते हुए रखना है और यहाँ पे सिलाई लगा देनी है। ऐसे ही इस साइड में भी बॉटम पार्ट की दूसरी लेयर को स्टिच कर लेंगे। फिर से दो सीधी पट्टियाँ ली हैं, इनकी लंबाई 20 इंच ली है और चौड़ाई ढाई इंच ली है। ये इनकी सीधी साइड ऊपर की तरफ है, ऐसे फोल्ड करते हुए यहाँ पे इस तरह से सिलाई लगानी है। यहाँ क्वार्टर इंच कपड़ा छोड़ते हुए ट्रिम कर लेंगे और इसे पलटते हुए सीधा कर लेंगे। ऐसे ही हमने दूसरी स्ट्रिप को भी रेडी कर लेना है और सीधा करने के बाद इस पर आयन यानी प्रेस कर लेंगे। स्ट्रिप्स दोनों रेडी हो चुकी हैं। अब एक स्ट्रिप यहाँ पे रखेंगे और ये बंद साइड है इस तरफ, तो खुली साइड यहाँ पे रखते हुए इसमें फिटिंग की सिलाई लगा देंगे।
ऐसे ही दूसरी स्ट्रिप को यहाँ पे रखते हुए इस साइड में भी फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। इसका घेरा यानी बॉटम फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे हमने पूरे राउंड में सिलाई लगा देनी है। बॉटम फोल्ड हो चुका है। अब इस पे लगाने के लिए बो बनानी है, तो इसके लिए साढ़े आठ इंच लंबा और पाँच इंच चौड़ा कपड़ा लिया है। इसको ऐसे फोल्ड करते हुए यहाँ पे सिलाई लगानी है, लेकिन यहाँ सेंटर से नहीं सिलना है। इसे ऐसे करना है, इस सिलाई को सेंटर में लाते हुए इसके किनारे सिल लेने हैं। अब ये जो ओपनिंग है इसमें से इसको पलटते हुए सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद आप चाहो तो इस पर आयन भी कर सकते हो। इस पे छोटी-छोटी प्लेटें डाल देंगे और मैचिंग धागा लपेट देंगे और दो तीन इसमें नोट कर देंगे। बो बन चुकी है। इसे हमने frock पे नीडल और थ्रेड की हेल्प से स्टिच कर लेना है और एक मैचिंग बटन भी लगा लेंगे। तो इसी के साथ ही ये frock बन के रेडी हो गई है। आई होप फ्रेंड्स आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा सा भी कुछ सीखने को मिलता है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.